Jai Shri Krishna, Radhe Radhe दोस्तों, आपका हमारे चैनल manu के kanhaji में स्वागत है। और आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जी आज है नया साल, तो kanhaji happy new year, आपको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। और आप आशीर्वाद दीजिए कि ये साल मेरे लिए और आपको देखने वाले सबके लिए मंगलमय हो। तो जी आप सभी को भी happy new year. ये साल आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेके आए और kanhaji की कृपा आप सब पे बनी रहे। तो जी देखिए हमारे kanhaji ने स्नान कर लिया है और आज इन्होंने बहुत ही सुंदर सी ड्रेस पहनी है। तो अब ठंड है तो ठंड की ड्रेस हम kanhaji को पहनाते हैं। तो देखिए कितनी सुंदर लग रही है, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो आज तो हमारे kanhaji बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो जी आप सबने दर्शन कर लिए और आज नया साल है तो कुछ मीठा तो बनता है, तो हमने हमारे kanhaji के लिए बस बनाया है हलवा। गर्मा गर्म हलवा बनके तैयार हो गया है। तो सबसे पहले हम इन्हें लगाएंगे मीठे का bhog. तो kanhaji bhog स्वीकार कीजिए और इसी साल और इसी तरह से पूरे साल हमसे मीठा मीठा बनवाते रहिए और प्रसाद स्वरूप हमें भी देते रहिए। तो जी आप सभी लोग भी kanhaji के लिए आज के दिन कुछ ना कुछ मीठा जरूर बनाएं, kanhaji के लिए और सारे भगवान जी के लिए बनाएं और फिर सब लोग आप इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। तो नए साल की शुरुआत मीठे से ही होनी चाहिए ना। तो जी हमारे kanhaji को हमने स्नान करा के पूजा वूजा कर दी है सारी और मीठे का bhog भी लगा दिया है। और अब हम करेंगे kanhaji की कुछ decoration. तो आज नया साल है, happy new year है, तो कुछ decoration भी होनी चाहिए ना। तो इस तरह से हम थोड़ी सी यहाँ पे decoration कर देंगे तो वो kanhaji को अच्छा लगेगा।
और आप और ये मैंने एक छोटा सा हैप्पी न्यू ईयर का कार्ड बनाया है kanhaji के लिए। ये video में थोड़ा सा आपको उल्टा दिख रहा होगा, बहुत ही सुंदर सा बना है। तो इस तरह से हमारे kanhaji की हैप्पी न्यू ईयर की पार्टी स्टार्ट हो चुकी है। सुंदर सी decoration भी हो चुकी है। और ये है decoration में हमने यहाँ पे इस तरह से ये भी लगा दिए हैं। ये एक तरह की कैंडल है जिसे मैं जलाती तो नहीं हूँ, बस ऐसे ही decoration के लिए यूज़ कर लेती हूँ। तो आज की हमारी decoration आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताइएगा। और ये है हमारे kanhaji का आज का गिफ्ट, जो kanhaji की दादी माँ ने उनके लिए बनाया है। बहुत ही सुंदर सा है। तो kanhaji को हम पहले kanhaji को दे देते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। तो kanhaji happy new year, ये है आज का आपका गिफ्ट। तो देखिए इसमें बहुत ही सुंदर से वुलन से बने हुए सॉक्स हैं जो मेरे मम्मी जी ने खुद बनाए हैं kanhaji के लिए। बहुत ही सुंदर से हैं, लेकिन ये थोड़े से बड़े हैं, थोड़े से नहीं ये बहुत ज़्यादा ही बड़े हैं, लेकिन बहुत ही सुंदर है और बड़े ही मन से उन्होंने बनाए हैं। तो हमारे kanhaji ने ज़रूर स्वीकार करेंगे। तो kanhaji कैसा लगा आपको आज का गिफ्ट, आप बताइएगा। और अब हो गई है शाम, तो हम शाम की दिया बाती की भी तैयारी कर लेते हैं। और आज तो हमारे kanhaji बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो अब शाम की दिया बाती भी हो गई है और ये है kanhaji का फिर से गिफ्ट। अब इससे kanhaji अपने लिए शॉपिंग कर लेंगे। और आज नया साल है तो हमें कुछ ना कुछ भगवान जी को भेंट स्वरूप ज़रूर देना चाहिए, पैसे भी उन्हें देने चाहिए कि जिससे हर साल वो हमें भी इसी तरह से अपना आशीर्वाद दें। तो जी बस यही था आज का छोटा सा व्लॉग। आपको कैसा लगा बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, radhe radhe दोस्तों।